नमस्कार दोस्तो नैन क्लासेस में आपका स्वागत है इस वीडियो में आज हम लोग बात करेंगे बिहार पॉल्टेक्निक का काउंसलिंग के बारे में तो बिहार पॉल्टेक्निक का काउंसलिंग चालू है और इस वीडियो में आज हम लोग बात करेंगे कि यदि आपको तो आपको कितना rank चाहिए, यदि आप General Student हो, तो आपको कितना rank चाहिए, EWS वाले बच्चे को कितना rank चाहिए, BC, EBC, SC, ST, Disable Quota या Service Man Quota, आप सारा पूरा detail में बात करेंगे, और इस वीडियो में आपको ये पांचों college का जो doubt है न, guarantee के साथ clear हो जाएगा, clear है, चली वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं, सबसे पहला बात करते हैं General, यदि आप General student हो, आपका कोई भी category नहीं है, तो फिर आपको एक ही वो rank मिला होगा, UR rank, Unreserved rank, ये सारे बच्चे को मिलता है, General बच्चे को भी UR rank मिलेगा, EWS का कोई student है, उसको भी UR rank मिलेगा, BC वाले बच्चे को भी UR rank मिलेगा, clear, लेकिन जो General है, उनको सिर्फ UR rank ही मिलता है, तो बात करेंगे कि सर पट्रा में हमको चाहिए civil, और हम General student हैं, तो हमको कितना rank तक मिल जाएगा, तो देखो बता रहे हैं, कितना rank तक आपको मिलेगा, पिछले साल के data के हिसाब से, आप आपको 150 rank तक में civil मिल जाएगा, पटना 13 में, 150 rank, यदि आपका UR rank 150 तक है, तो पूरा चांस है कि आपको civil मिल जाएगा, ये पिछले साल का record के हिसाब से बता रहे हैं, मुलब second allotment, third allotment जो पूरा प्रक्रिया था, उसके बाद 150 rank तक बच्चा को मिला था, clear, ऐसे तो first allotment में 90 rank तक को ही मिला था, लेकिन मैं पूरा आपको average बता दे रहा हूं, कि अगर आप 150 rank तक हो, तो आपको पटना 13 में civil मिलने का बहुत अच्छा चांस है, clear, बात करते हैं, EWS quota में यदि आप हो तो, तो आपका EWS rank जो होना चाहिए, वो होना चाहिए आपको 57 या एपरोक्स मान के चलो 60 तक, EWS वाला rank 6, category rank 6 में बोल रहा हूं, आम रिजब वाला से बच्चा लोगों को ये सारा category का पता करने में बहुत दिकत होता है, जैसे disable quota में कोई है, तो 50,000 rank, 60,000 rank में उसको disable quota rank कितना होगा, थोड़ा सा मुश्किल होता है, तो इस वार जो हम लोग बात करेंगे, जैनरल वाला के लिए UR rank, बाकी सारा का category rank, बाकी सारा बच्चा का category rank बात करेंगे, ठीक है, तो अगर आप EWS quota में हो, और EWS वाला rank अगर आपका 60 है, तो आपको civil मिल सकता है, अगर इसका UR rank अगर बात करेंगे न, EWS का UR rank, तो इस साड़ी 300 तक चला जाएगा, इसका UR rank, साड़ी 300-400 तक चला जाएगा, तो UR का हम लोग नहीं बात करेंगे, UR सिर्फ बात करेंगे किनको, जैनरल अस्टुडेंट के लिए, क्लियर, एदम अच्छे से समझो, जो BC category में, BC, backward category में, तो UR rank उनका क्या है, हमको मतलब नहीं, BC rank उनका, अगर 110 तक है, BC rank उनका 10, 20, 30, 50, 100, 110 तक BC rank है, तो उनको सिविल मिल सकता है, क्योंकि पिछले साल मिला था, क्लियर, EBC में, अगर उनका rank 115 तक भी है, तो भी उनको सिविल मिल सकता है, EBC वाला rank बाबू, UR rank का मैं नहीं बात कर रहा हूँ, EBC का rank, क्लियर, अगर आप SC category में हो, और SC में आपका rank 50 तक है, SC quota का rank, आपका 50 तक है, तो आपको पटना 13 में सिविल मिल सकता है, पिछले साल मिला था, क्लियर, अगर आप ST में हो, SC में हो, तो आपको देखो बाबू, ST के लिए ज़्यादा सीविल तो होता नहीं है, तो एक ही बच्चा जो topper apply कर देगा, उसी को मिल जाएगा, तो पिछले साल जो है, पिछले साल जो है, वो चार rank वाला बच्चा apply किया था, चार rank वाला बच्चा, उसका पुरे बिहार में, ST में चार rank था, तो ST में जो एक rank वाला apply करेगा, उसको मिलेगा पहले, एक rank वाला नहीं apply किया था, दो rank वाले को मिलेगा, तो पिछले साल चार rank वाले को मिला है, तो यदि आपका ST में 10 rank के अंदर में है, ST में, तो आप race में हो, लेकिन guarantee नहीं बोला जा सकता, क्योंकि भाई, top college है, ST में जिसका एक होगा, वो भी इसमें apply कर सकता है, लेकिन 4 rank वाले को पिछले साल मिला है, यदि आप disable quota में हो, disable quota में, तो आपको 125 rank तक में civil मिल सकता है, disable quota का 125 rank, आरा भा समझ में, disable quota में अगर आपका 125 rank है, तो आपको civil मिल सकता है, पटना 13 का, सर्विसमें quota पिछले साल, जिसका सर्विसमें quota में 5 rank था न, वो पटना 13 लिया था, तो अगर आपका सर्विसमें quota में 10 rank तक है, तो आप race में हो, आपको पटना 13 का civil मिल सकता है, clear, बात करते हैं, पटना 7 का, पटना 7 के लिए आपको, अगर आप सर्विसमें quota या डिसेबल quota के हो, तो पटना 7 के लिए, डिसेबल quota में, पिछले साल, आपको लाना पड़ा था, 17 rank तक, 17 rank, पटना 7 में आपको 17 rank तक लाना पड़ा था, देखो बाबू, इसमें होता क्या है, जो टॉपर बच्चा जहां अपलाई कर दिया, उसको मिलेगा पहले, क्योंकि डिसेबल quota, सर्विसमें quota में ज़्यादा तो सीट नहीं होता है, आराबा समझ में, हर एक ब्रांच में एक अगो, किसी में एको नहीं, इस्टार का सीट होता है बाबू, तो पटना साथ में अगर आप डिसेबल quota में हो, तो 17 rank वाले बच्चा तक को पिछले साल मिला था, अगर आप सर्विसमें quota में हो, 20 rank तक तो आपको मिल सकता है, पटना साथ का सीबिल, इस वीडियो में सिर्फ और सिर्फ सिबिल का हम लोग बात कर रहे हैं, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ सिबिल, अगर बात करेंगे, आप जनरल rank का, तो 369, ओबरोल कर देते हैं, 400 rank, 400 rank तक पटना का सीबिल मिल सकता, पटना साथ का सीबिल, पिछले बार वहीं 370 rank तक को सीबिल मिला था, जनरल में आप हो, और अगर आपका 400 rank है, तो पटना साथ का सीबिल मिल सकता, गैरेंटी नहीं है, लेकिन मिल सकता, पिछले साल मिला था, इसके आसपास वाले को, ठीक है, अगर आप, अगर आप EWS के बच्चे हो, EWS, तो आपका EWS में 75 rank के आसपास में होना चाहिए, EWS quota में 75 rank, तो आपको पटना साथ का सीबिल मिल सकता है, क्लियर, BC में अगर आप हो, तो BC के लिए आपको 150 rank तक लाना होगा, अगर आपका BC category में 150 rank है, EWS rank में नहीं बात कर रहा हो, category सब, BC में BC category देख लेना, EBC में EBC category वाला rank देख लेना, SC हो आप, तो SC category वाला rank देख लेना, ST हो, तो ST वाला rank देखना, Disable quota हो, तो Disable quota वाला, Service man quota हो, तो Service man quota, EWS हो, तो EWS quota वाला rank देखना, UR rank मत देखना, UR rank कौन देखेगा, जो General बच्चा उसको देखना है, clear, बहुत easy way में इसवर बनाए हैं, ताकि आपका सारा doubt को clear मैं कर दूँ, अब पूरा इस वीडियो से clear होगा आपका, बात करते हैं, EBC का, EBC में आपको लाना पड़ेगा, 145 rank तक, मलब मान के चलो, 150 rank तक, अगर आपका 150 EBC में rank है, तो आपको पटना साथ का सिविल मिल सकता है, 150 rank तक में, बात करते हैं, EBC कोटा का, EBC कोटा के लिए आपको भी लगबग EBC में 150 rank होना होगा, EBC में 150 नहीं, UR में 3000 हो, 4000 rank हो, उससे मतलब नहीं, EBC में आपका 140 rank होना चाहिए, तो आपको सिविल मिल जाएगा, उसके बाद, ST के लिए, सिविल पटना साथ में, या तो कोई seat नहीं है, अबलेबल, ST कैटेगरी के लिए, पिछले साल ST में इसको नहीं मिला है seat, तो ST वाला बच्चे को फिर अन्रिजापोला seat मिला होगा, लेकिन ST के लिए, यहाँ पर seat एबलेबल नहीं है, क्लिए, बात करते हैं मुझफर पूर का, मुझफर पूर का सिविल लेने के लिए, पिछले बार मुझफर पूर में, जिसका भी डिसेबल कोटा रैंक 37 तक था, उसको seat मिल चुका था, सिविल का ही मैं बात कर रहा हूँ, मुझफर पूर में 37 रैंक में आपको सिविल मिला था, डिसेबल कोटा में 37, आ रहा भा समझ में, डिसेबल कोटा में जिनका भी 37 रैंक था, उनको पिछले वार सिविल मिला था मुझफर पूर में, ठीक है, सर्विसमें कोटा में 21 रंग जिनको था उनको मुझाफ़र पुर में सिबिल मिला था तो यह सर्विसमें कोटा का 21 रंग जनरल रंग भले इनका 5000 हो उससे मतलब नहीं सर्विसमें कोटा में 21 रंग ठीक है उसके बाद बाद करते हैं अगर आप जनरल अस्टुडेंट हो यूर रेंग अगर आपका 900 तक है तो सिविल मिल सकता है आपको मुझपरपुर में पिछले साल 900 तक को मुझपरपुर में मिला है अगर आप EWS में हो तो आपको EWS में 70 रैंक वाले बच्चे को मुझाफर पुर में पिछले वार मिला था सिविल 70 रैंक EWS में 70 रैंक ठीक है बात करते हैं BC रैंक का BC के लिए आपको 302 रैंक मलब 300 के आसपास BC में यदि आपका 300 रैंक है तो आपको सिविल मिल जाएगा मुझाफर पुर का category rank 300 BC में आप हो 300 रैंक अगर है आपका category rank तो आपको मुझाफर पुर में सिविल मिल जाएगा clear? अगर बात करते हैं अगर आप EBC में हो तो 325 तक आपको मिल जाएगा 325 rank EBC में 325 rank है आपको मुझभफर पूर का civil मिल जाएगा SC और ST का बचा SC में आपका 108 rank SC में 108 rank AC में यदि आपका 108 rank है तो आपको मुझभफर पूर का civil मिल जाएगा SC में 108 rank उसके बाद disable quota वेगरा तो मैं लिखी दिया था disable quota ST ST इस वर मुझभफर पूर में 8 rank में ST वाले को मिला 8 rank एक seat होता है बाबू 8 rank वाला बच्चा apply किया उसको मिल गया तो ST वाले के लिए थोड़ा सा rank आपको अच्छा होना जाए ST में है ना और यह तो मैं बता दिया था इसमें था सही 30 rank और servicemen quota में 21 rank आप इदम आराम से मिला सकते हो यदि आप EWS का student हो पटना 13 में चाहिए आपका EWS में यदि 60 के आसपास rank है 60 है 50 है 44 है 45 है 20 है 30 है तो है मानो आपको पटना 13 का सिविल मिल जाएगा अगर आप EWS में हो अब 75 rank तक है तो आप पटना 13 apply करना लेकिन सकेंड में पटना 7 भी कर देना क्योंकि साथ में आपको मिलने का ज्यादा चांस है अगर आपका 70-75 के आसपास है तो मुझफर पूर भी try कर सकते हूँ इसमें भी आपको मिल जाएगा clear आरा हमाँ समझ में उसी तरह मालो आप EWS student हो पटना 13 में आपको चाहिए सिविल तो अगर एसी कोटा में अगर 50 रइंग के आसपास है तो आपको मिल सकता पटना 13 150 के आसपास है तो पटना 7 मिलेगा जहाँ मुझफर पूर में और कम वाले को मिल गया मालोड़ा 108 वुला कोमीला 1500 वुला को Minds for भी नहीं मिला इसका मालब मुझफर पूर कुल मिलाके थोड़ा सा demanded में से एक है मलें ये तीनों में एक तरह से या भागलपूर बगरा में टककर चलता एक तरह से देखोगे तो बात करते हैं भागलपूर का भागलपूर में अगर आप disable quota में हो तो 69 rank आपको लाना होगा भागलपूर के लिए 69 rank पिछले बार disable quota में जिसका 69 rank था उसको भागलपूर में सिबिल मिला था अब सोचोगे सर 69 rank तो बाबू disable quota में 69 अगर इसको overall बात करोगे न तो ये 10,000 rank है यूर rank ये अगर देखोगे तो 10,000 यूर rank है आरा समझ भे 10,000 rank 10,000 में 69 ये बच्चा है जो बिकलांग है आरा वा समझ में तो ये 69 नम्मर का बिकलांग बच्चा है तो 69 में आपको भागलपूर में सिबिल मिल जाएगा 70 rank के आसपास आपकर disable quota में हो तो आपको भागलपूर का सिबिल मिलेगा अगर आप 73 rank हो सर्विसमेन कोटा में 73 ये भी आपका चला जाएगा rank कितना 23,000 के आसपास ये दोनों rank चला जाएगा 23,000 के आसपास 23,000 बच्चा मलब यूर rank है 23,000 और देखो कैटेगरी में मातर 69 है 73 समझ रहे हो तो यूर rank से तुलना कर पाना थोड़ा मुश्की लई इसलिए आप कैटेगरी वाला बच्चा हो कैटेगरी वाला rank देखो सर्विसमेन कोटा में 73 तक है आपका भागलपूर में आपको सिबिल मिल जाएगा डिसेबल कोटा में 69 rank तक है भागलपूर का सिबिल मिल जाएगा clear यूर rank यूर rank के लिए आपको 1200 rank तक में मिलेगा भागलपूर का सिबिल 1200 rank अगर आपका यूर rank 1200 तो खै तो भागलपूर का सिबिल आपको मिल सकता है वो भी हो सकता है तो फर्स्ट अलोट्में में ना मिले तो आप upgrade कर देना second तक में आपको मिल सकता है उसके बाद UR के बाद ST के लिए यहाँ पर seat है नहीं ST के लिए seat है नहीं भागलपूर में special SC के लिए आपको 234 rank लाना हो गया SC में 234 rank AC में आपको 234 rank अब यह 234 rank मतलब जानते हो कितना rank हो जाता है? 4000 rank UR में UR में 4000 rank तो 4000 में 234 को ही था जो SC का बच्चा था तो इसलिए मलब इसको round figure में लिख दे रहे हैं अगर आपका 200 के आसपास SC quota में rank है तो आपको भागलपूर का सिबिल मिल जाएगा round figure में 200 के आसपास SC quota में rank है तो आपको भागलपूर का सिबिल मिल जाएगा clear है? बात करते हैं EWS का EWS में आपको 200 rank यदी है आपका EWS में यदी आपका rank 200 तक है आपको भागलपूर का सिबिल मिल जाएगा पुरा चार्ट अच्छे से लिख लेना बाबू? अच्छे से समझ में आ जाएगा 800 rank अब बुलो के सर EWS में 200 में सिबिल मिल जाएगा है 200 तक को मिल रहा है BC में 800 तक को मिल जाएगा अरे भाई ये 200 rank जो है ना भाग जाएगा बहुँ जादा अई 800 भाग रहा 2000 rank तक अई 200 चला जाएगा 5000 तक मतलब समझ रहा है UR से तुलना नहीं करना इसलिए category वाज अपना rank देख लो EBC का बात करू EBC 500 rank तक को सिबिल मिल जाएगा 500 ठीक है? अगर आप EBC वाला student हो अगर आपका category rank 500 तक है EBC में आपको भागलपुर का सिबिल मिल जाएगा clear? बात करते हैं गया का गया का सिबिल के लिए यदि आप disable quota हो तो 30 rank तक आपको लाना होगा disable quota हो तो 30 rank तक आपको लाना होगा अगर आप disable quota में 30 से अंदर हो तो आपको गया, government, politics गया में सिबिल मिल जाएगा अगर आप servicemen quota में 15 rank तक के बच्चे हो तो आपको गया में सिबिल मिल जाएगा अब 15 मतलम ऐसा नहीं कि 15 ही को ही मिलेगा होजे के तो 16 वालों को भी मिल जाए आरा बसमझ में यदि आप general student हो तो गया के लिए आपको 342 rank लाना होगा 300, 350 round figure में रख दे रहे अगर आप 350 rank के आसपास के हो बच्चे तो आपको गया में मिलेगा तो गया का बाबु सिबिल का ज़्यादा demand है पिछले साल तीन rank वाले बच्चा गया में ही लिया था सिबिल पिछले साल 2019 में जो बच्चा तीन rank आया था वो गया में ही सिबिल लिया था पिछले साल जो एक rank आया था वो भागलपूर का सिबिल लिया था एक rank वाला बच्चा भागलपूर में सिबिल लिया था और दो rank वाला बच्चा पटना साथ में सिबिल लिया था देख लो तीनों बच्चा 1 रैंग 2 रैंग 3 रैंग तीनों बच्चा सिबिल ही लिया था पहला रैंग जो बिहार टॉपर था पिछले साल का वो भागलपुर में सिबिल लिया था जो सेकेंड टॉपर था वो पटना साथ में सिबिल लिया था और जो थर्ड टॉपर था वो गया में 300 के आसपास आना होगा बाबू मतलब पटना 13 के बाद ज्यादा डिमांड गया का सिविल का है क्लियर उसके बाद बात करते हैं EWS कोटा का तो EWS के लिए आपको 100 रेंग के आसपास आना होगा बाबू EWS कोटा में यदि आपका 100 रेंग है तो गया का आपको सिविल मिल जाएगा EWS कोटा में 100 रेंग क्लियर बात करते हैं हम लोग BC रेंग का तो यदि आप BC का बात करते हो तो आपको 200 रेंग के आसपास आना होगा अगर आपका BC रेंग 2500 है यूर रेंग ने बीसी रेंग अगर 200 है तो आपको गया का सिविल मिल जाएगा अगर आपको EBC में हो फिर भी अगर 200 है तो आपको गया का सिविल मिल जाएगा क्लियर अगर बात करते हैं आपका SC का SC में आपको बाबू 220 मलब राउंड फिगर में इसको भी 500 ही रख देते हैं अगर आपको 200 रेंग तक है अगर 200 रेंग तक है अगर आप SC में हो 200 रेंग तक है तो भी आपको सिविल मिल सकता है क्लियर और यह तो हम लोग लिखी दिये थे बाबू यह 30 रेंग के आसपस में और यह 15 क्लियर तो सिविल के लिए एक तरह से 5 कॉलेज का मैं आपको डेटा दे चुका हूं तॉप पांच कॉलेज जो सिविल का सबसे ज़्यादा डिमांडेट 5 कॉलेज है फिर से समझो एक वार में round figure में मैं अच्छे समझा दिराऊं वैसा बच्चा जो जैनरल में है अगर उनको 150 UR रेंग तक है पटना 13 का सिविल मिल जाएगा 400 तक है पटना 7 का सिविल मिल जाएगा 900 तक है मुझफरपूर का सिविल मिल जाएगा 1200 rank तक है भागलपूर का सिबिल मिल जाएगा जो कि टॉपर बच्चा पिछले साल भागलपूर का ही सिबिल लिया था अगर आप 3500 rank तक है तो आपको गया का सिबिल मिल जाएगा clear UR rank जो जनरल बच्चे उसके लिए बात किये बात किजिए AWS अगर आपका 60 rank है category में आप EWS के student हो 60 rank तक है category में तो आपको पटना 13 का सिबिल मिल जाएगा 75 तक पटना 7 का सिबिल मुझपरपूर में 70 EWS quota में अगर rank है मुझपरपूर में सिबिल आपको मिल जाएगा 200 EWS quota में rank है भागलपूर का सिबिल मिल जाएगा 100 EWS कोटा में रेंक है गया का आपको सिबिल मिल जाएगा clear अगर आप BC कैटेगरी के हो backward class OBC में BC कैटेगरी के हो 110 अगर आपका कैटेगरी रेंक है आपको पतना 13 मिल जाएगा 75 अगर आपको 1.500 150 कैटेगरी रेंक है आप BC स्टुडेंट हो और आपका कैटेगरी रेंक 150 के आसपास है पतना 7 का सिबिल मिलेगा 300 रेंक के आसपास में है मुझभफरपूर का सिबिल आपको मिल जाएगा 800 के आसपास है भागलपूर का सिबिल मिल जाएगा 800 के आसपास है गया का सिबिल मिल जागा अगर आप BC का student हो और category rank आपको 800 के आसपास है मानलो कि भागलपूर का आपको सिबिल मिल जा रहा है यदि आप EBC के student हो अगर आपका EBC में है आपका category rank 115 है मतलब आपको पतना 13 का सिबिल मिल जाएगा अगर 1.500 के आसपास आपका category rank है पतना 7 का सिबिल मिल जाएगा 325 के आसपास अगर category rank है मुझफरपूर का सिबिल मिल जाएगा 500 के आसपास है भागलपूर का सिबिल मिल जाएगा 200 के आसपास है गया का सिबिल मिल जाएगा अगर आप EBC category में हो तो यदि आप SC candidate हो, SC quota में हो, SC में अगर आपका category rank 50 है, पटना 13 आपको मिल जागा, 50 के आज़ पर 40 भी है, तो भी मिलेगा, 30 rank है, तो भी मिलेगा category में, 150 category rank है, आपको SC student और आपका category rank 1.500 तक है, पटना 7 का सिविल मिल जाएगा, उसके बाब 108 rank तक है, मुझफर पूर का सिविल मिल जाएगा, 800 rank तक है, भागलपूर का सिविल मिल जाएगा, 200 तक है, गया का भी सिविल मिल जाएगा, ST quota के लिए बाबू, देखो, 4 rank, यहां 8 rank, मुझफर अगर आप 10 rank के अंदर में हो, ST quota में 10 rank के अंदर में हो, तो ही यह 5 college में से कोई आपको मिल पाएगा, ST quota में 10 rank, disable quota में आप हो, और आपका 125 rank तक भी है, तो आपको मिलने का chance है, चुकि seat ज़्यादा नहीं होता है, जो ज़्यादा अच्छा rank वाला apply कर देता है, उसको मिल जाता है, जैसे देखो, 17 rank वाला इसमें apply कर दिया, पटना 7 को, तो 17 rank वाले को मिल गया, आरा बासमज में, 125 rank वाला यहाँ apply किया, जो यहाँ मिल गया, तो overall अगर आपका 100 rank, 1500 rank तक disable quota में है, तो ही आपको यह 5 college मिल पाएगा, सर्विस्मेन quota में यदि आपको, और आपका rank जो है सर्विस्मेन quota में 73 rank तक है, तो भागलपुर मिल सकता है, और top 5, top 10, top 20 rank तक है आपका, तो ही यह 4 college मिलेगा, देखो 20 rank तक को पटना 7 मिला है, 5 rank तक को पटना 13 मिला है, clear समझ में आ रहा है, तो इस वीडियो में, मैं 5 college में, civil के बारे में चर्चा किया हूँ, उमीद करते हैं, आप लोगों समझ में आ रहा होगा, काफी मेहनत से डेटा में वबस्ता किया हूँ बाबू, यदि आपको अच्छा लगा, तो वीडियो को इसी तरह से लाइक कीजिए, और सपोर्ट करते हैं, बहुत बहुत धनिवाद, थैंक्यू,